नई सड़क, वार्ड नंबर 49 का इलाका और इस सहर के बिधायक प्रियम कुमार भी इसी 49 वार्ड में ही रहते हैं और मैं आपको बताऊं ये है विश्णुपत के बिलको आसपास जहां पर लोग पंडा समाज रहते हैं और यहां पर इनका आस्रम भी चलता है आप सामने देख रहे हैं करनाटक भवन जहां करनाटक से आए स्रधालू इनके लाइब ही कम फ्रूम मैडम करनाटक से लोग कहां से आ हैं करनाटक भवन आपका है अच्छी पता ही उन्चालिश में क्या क्या समस्या है वाड नंबर में देखिए समस्या क्या है अगर इसने लोग आते हैं बहुत लंबे लंबे चोड़े चोड़े बात को तके जाते हैं और काम कोई करते नहीं है प्रतक्षी लोग उतना ज्यान नहीं देते हैं वो इलेक्षन के टाइम में लंबी बाते करके जाने वाले बहुत लोग है तो क्या लगता है इस वार प्रत्यासी आपके जो है वो अच्छे हैं कौन है आपके इस वार के प्रत्यासी जिनको आप समर्थन कर रहे हैं तो आप देख सकते हैं चुन्ना जादब जी के समर्थन में यहां का पढ़ना समाज और यहां जो भी आश्रम चला रहे हैं आप देख सकते हैं भीड चंदाजा जी बताइए सर इस वार्ड नंबर 49 में क्या-क्या समस्या बहुत सारी समस्या है भी तरह कभी जाइए पुरह जाम है पूरा जाम है ऐसे डाम जाने कों करे बाम है यह कि अभी जो आपके वार्पार्स है उन्होंने काम नहीं किया तो आप चुनावी महौल है तो अभी आपके उमिद्वार जिनको आप समर्थन कर रहे हैं कौन है तो हमारे सामने जो अच्छे अभी इंकार जिखले चट पर हो में हम नों देखा इसलिए इस वार्ण नमर 49 में जी बताइए सर क्या-क्या समस्या है और किसको इस वार भोट देकर जिताना चाह रहे हैं कि क्यूं बोट दीजेगा सर इनको जिताना जा रहा रहा है क्यूं फोट दीजेगा इनको किया इनों ने कर दिया अप लाका नने वाले हैं अच्छा काम कर रहा हैं तो यह है वार्ण नबर 49 का इलाका और भी लोगों से बाते करूगा जी बताईये सर क्या क्या समस्थ्या है वार्ड नमर 49 में नहीं होता है क्यों ऐसा होता है तो आप चुनावी महाल है तो आप किनको समर्थन करेंगे जो हमारे लिए काम करें उसका समर्थन कौन है वो उम्तवार जब आप खड़े हुए हैं जी हम देख रहे हैं उनका स्वर्थन आप चाहते हैं करना चाहिए तो आप देख सकते हैं यहां पर सुन्ना यादब ध्रमेंदर यादब का नाम उनके नाम का लोग समर्थन करने में जूटे हैं यह दिखिए यहां पर सबकों पर भीड दिख रही है और करिब करिब सारे जो लोग है वो कंट बिल्कुल जी तुछ समस्या है है जर आपके वार्ड में इस इस हैं यह 40 में है अच्छा यह 40 का वार्ड है रोड के बाएं तरफ 49 है जी जी रोड के और यह बाए जैया। पाणी का समस्या है, पाणी का समस्या है, अच्छा यह इतना सुप्रस्टी आफ़ aikम् करते हैं, इहां सफाई नहीं, गंदी नहीं, लोगों ने मकान क्या है तो आफ लूग सरगार क्या करीगी, यहां के जन्ता से जग्डा करेगी? तो इस चुनाव में अगला जो आपका आपको उम्मिद्वार है जिनका आप समर्थन करेंगे इन्होंने बताया कि समय आएगा और वे उसमर्थन करने के लिए आगया आएंगे आप देख सकते हैं इन तंग गलियों में भी इतनी भीड है लोग यहां पर जमा है सब अपने घरों से निकलकर पुछाते हैं कि मीडिया से कुछ बताएं अपनी समस्याओं को रखें और हम ऐसे में ही लोगों की समस्याओं को आपको बताएंगे यह है नई सड़क का इलाका जो इसी इलाके में प्रेम कुमार विधायक भी रहते हैं और तो लोग यहां पर खड़े हैं बात करने के लिए अपनी बात को बताने के लिए बताएंगे सर क्या क्या समस्याओं है यह 4049 थी जी तो लोग किये है रोटका ताएंगे असरा बताइए आप नचालीस में हैं जी बताएंगे सर सब्सक्राइब नहीं है तो आपके इसी चेतर में बिधायक भी रहते हैं वाट परसद भी है फिर भी पीने का पानी नहीं और यह पूरा बीश्य प्रसीद इलाका है नई सड़क बिशनुपत का इलाका तो कैसे यहां पर इतना लौच चल रहा है इतना आसरम चल रहा है तना म पानी जो आता है तो आपने इसके लिए कोई आवाज उठाया है वार्षत को बताया है यहां तो अभी ऐसा कुछ नहीं गया था नहीं मालू है तो अब चुनावी महौल है इसे में आपको क्या लगता है कि इनका समर्थन आपको लोग करना करना चारहे है या करेंगे अभी तो जहां तक हमारे यहां से हमारे सबसे मेरे निकटतों मामा जी भी है तो हर तरफ धर्मेंद्र यादव पुन्ना यादव का यहां पर सोर है और आप देखे यहां वार्ड नंबर 49 का इलाका साहद आभ यहां पर इंड हो रहा है राजेसकुमार विहारमेंज डॉट